अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, हम पंजुम Scholarship के Paper Solution देख रहे हैं। इससे पहले हमने पंजुम Scholarship का मुकम्मल कोर्स वीडियो और टेस्ट की शक्ल में हमारे YouTube channel TechLearningSchool पर अपलोड कर चुके हैं। उसकी लिंक आपको ऊपर दे रही हूँ और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज हम फरवरी 2019 का अंग्रेज़ी का पर्चा हल करेंगे। इससे पहले हमने उर्दू और रियाजी का 2019 का पर्चा हल कर चुके हैं। आज हम सेट ए अंग्रेज़ी का हल करेंगे। सवाल नंबर एक से तीन के लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। Read the passage carefully and answer the following questions. तो इस तरह का जो सवाल है हर अंग्रेज़ी के पेपर में आता है। हर पेपर में तीन सवालात पैसेज से रिलेटेड आते हैं। तो यहाँ पर भी तीन सवालात दिए गए हैं। हमें इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और उस सवालात के जवाबात तलाश करना है। तो यहाँ पर मैं पढ़ रही हूँ, आप गौर से सुनिए। Poseidon was the Greek god of the sea. He carried tridents, which was the symbol of his power. He split mountains with his trident and rolled the broken part into the sea. He had a glittering palace in the depth of the Aegean Sea. तो देखिए, ये एक सी समंदर के देवता के बारे में यहाँ पर कहा गया है। उसका नाम पोसिडन है और वो जो है ट्राइडेंट यानी वो एक त्रिशूल होता है, बर्छा, उसे वो जो है उसकी पावर की निशानी है, ताकत की। He split mountains with his tridents, वो जो अपना जो बर्छा है, वो त्रिशूल है, उससे वो माउंटेन्स को स्प्लिट करता है, यानी उनमें वो फोड़ता है और उसे ढकेल देता है। कहाँ पर? Broken parts into the sea, उसके जो टुकड़े हैं वो समंदर में रोल करता है। He had a glittering palace in the depth of the Aegean Sea, और उसका जो चमकीला पैलेस है, महल है, वो समंदर की, एजियन समंदर के गहराई में है, depth of the Aegean Sea. तो ये एक पैराग्राफ है, उस पर मुनहसिर सवालात है। तो देखते हैं हमारा पहला सवाल, who was the Greek god of the sea. तो ये हमने पहले ही लाइन में हमने देखे हैं, यहाँ पर हमने देखे हैं। देखिए यहाँ पर Poseidon was the Greek god of the sea, यानी पोसीडन नाम का जो उनका गॉड है। हमारा एक नंबर का ऑप्शन सही है। अगला सवाल है, what did Poseidon carry. Poseidon जो उनका जो देवता है वो क्या कैरी करता है? तो देखिए यहाँ पर हमने दूसरे सेंटेंस में है, he carried tridents which has the symbol of his power. तो वो क्या कैरी करता है? ट्राइडेंट्स, वो जो बर्छा है, त्रिशूल, वो कैरी करता है। तो हमारा यहाँ पर सेकेंड नंबर का ऑप्शन सही है।
अगला सवाल है, the trident was the symbol of dash dash, idea, depth, money, power. तो देखिए यहाँ पर हमने पढ़े हैं, दूसरे ही सेंटेंस में है, he carried tridents which was the symbol of his power, उसकी जो ताकत है उसकी निशानी है। तो यानी हमारा चार नंबर का ऑप्शन सही है। अगला सवाल, choose the correct punctuation mark which is not present in the given box. तो यहाँ पर ये बॉक्स में चार पंक्चुएशन मार्क दिए गए हैं, ऑप्शन में कौन सा नहीं है ये हमें ऑप्शन में से देखना है कि कौन सा यहाँ पर नहीं है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क यहाँ पर है, एक्सक्लेमेशन मार्क भी यहाँ पर है और यहाँ पर फुल स्टॉप है वो भी है, लेकिन जो बॉक्स में कॉमा है वो कॉमे की निशानी यहाँ पर नहीं है, यानी यहाँ पर जो तीन नंबर का ऑप्शन है वो बॉक्स में नहीं दिखाया गया है। ये कॉमा है और यहाँ पर दूसरी निशानी दी गई है, सेमी कॉलन की निशानी दी गई है, यानी हमारा जो तीन नंबर का ऑप्शन है वो डिफरेंट है, इसलिए वो हम वो बॉक्स में प्रेजेंट नहीं है, इसलिए हम उसे सिलेक्ट करेंगे। अगला सवाल है, complete the word register, drum, cymbals, flute और यहाँ पर डैश। तो देखिए यहाँ पर ड्रम जो है वो आपको पता है ढोल को कहते हैं या फिर नकारा भी जिसे कहेंगे। सिंबल्स ये जो है झांझ या मजेरा जिसे कहेंगे, ये भी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। फ्लूट ये बांसुरी है और इससे ही रिलेटेड, इसी वर्ड रजिस्टर में रिलेटेड वर्ड हमें यहाँ पर लिखना है, वो हमें तलाश करना है। तो देखिए यहाँ पर सीव है, सीव का मतलब होता है छानना, स्टेन ये दाग धब्बा उसे कहेंगे। तंबोराइन यानी दफ होता है, दफली जो बजाते हैं वो, और ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है और यही हमारे इस वर्ड रजिस्टर में आएगा। तो यानी हमारा जो तीन नंबर का ऑप्शन है वो सही है। अगला देखते हैं, look at the greeting card, read the message, choose the proper date. देखिए यहाँ पर डेट दिए गए हैं, इसलिए हमें डेट भी याद रखना बहुत ज़रूरी है। Dear teacher, we love you so much, your students. तो इस तरह का ग्रीटिंग कार्ड स्टूडेंट्स ने अपने टीचर को दिए हैं, यानी ये ज़रूर टीचर्स डे का ही कार्ड है। तो एक नंबर का ऑप्शन है ऑन फिफ्थ सितंबर, तो हमें याद रहना चाहिए कि फिफ्थ सितंबर को टीचर्स डे होता है। सेकेंड ऑप्शन है ऑन फिफ्टींथ अगस्त, फिफ्टींथ अगस्त को इंडिपेंडेंस डे होता है, यौम आज़ादी। ऑप्शन है ऑन सेकेंड अक्टूबर, सेकेंड अक्टूबर को गांधी जयंती होती है। फोर्थ वाला ऑप्शन है ऑन फोर्टीन्थ नवंबर, फोर्टीन नवंबर को चिल्ड्रंस डे होता है। तो स्टूडेंट्स ने टीचर को ये ग्रीटिंग कार्ड दिया है, यानी ये फिफ्थ सितंबर की डेट आएगी, यानी टीचर्स डे के मौके पर ये कार्ड दिया गया है, इसलिए फर्स्ट नंबर का ऑप्शन हमारा सही है।
Next question, find out the odd term. देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से एक उस ग्रोह से ताल्लुक नहीं रखता है, इसलिए उसे ऑड कहा गया है और वो हमें तलाश करना है। फर्स्ट है कुकुम्बर, फेनुग्रीक, स्पिनच और कोरिएंडर। तो ये वेजिटेबल्स नेम है, हमें मालूम होना चाहिए कि वेजिटेबल्स को अंग्रेजी में क्या नाम है। कुकुम्बर यानी ककड़ी को कहते हैं, फेनुग्रीक ये मेथी की सब्ज़ी होती है, स्पिनच यानी पालक की सब्ज़ी, और कोरिएंडर ये धनिया, कोरिएंडर लीफ जो है वो धनिया, हरा धनिया होता है उसे कहेंगे। तो यहाँ पर ये सभी वेजिटेबल्स के ही है, लेकिन ये जो फेनुग्रीक, स्पिनच और कोरिएंडर है ये लीफी वेजिटेबल है, पत्ते वाली सब्जियाँ दिखाई दे रही है, और कुकुम्बर जो है वो पत्ते वाली सब्जी नहीं है, इसलिए एक नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, हमें सही ऑप्शन तलाश करना है। द एरो, यहाँ पर जो एरो दिया गया है शोज डैश डायरेक्शन। देखिए ये डायरेक्शन वाले चैप्टर का क्वेश्चन है, ये जो है सीधे तरफ जाने के लिए कह रहा है, यानी राइट डायरेक्शन बता रहा है, यानी एक नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। Next question, select the proper action word. यहाँ पर एक्शन वर्ड देखना है कर्ड के लिए, कर्ड यानी दही को कहेंगे। शेयर, पिल, ईट, एक और कौन सा एक्शन वर्ड यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पर जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं जो कि कर्ड के से रिलेटेड है, वॉश यानी धोना, हम धो नहीं सकते उसे, कट यानी काट भी नहीं सकते, पील यानी छीलना होता है वो भी नहीं कर सकते, चर्न होता है, चर्न जो है वो फेंटने के लिए भी कहेंगे, लोना जिसे कहते हैं, तो ये चर्न जो है वो सही एक्शन वर्ड यहाँ पर होगा, यानी हमारा जो चार नंबर का ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट है she eats breakfast dash her parents. तो यहाँ पर हमें सही लफ्ज़ का इंतखाब करना है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, ऑफ, बाय, विथ, एट। तो यहाँ पर she eats breakfast with her parents, उन पेरेंट्स के साथ वो ब्रेकफास्ट करती है, तो विथ यानी तीन नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। अगला सवाल है choose the correct alternative, tools used by mechanic. Mechanic जो टूल्स यूज करता है उसके यहाँ पर लिस्ट दी गई है, उसमें एक मिसिंग है, वो हमें ऑप्शन में से देखना है। तो देखिए मैकेनिक जो है वो ड्रिल यूज़ करता है, स्क्रू यूज़ करता है, नट्स यूज़ करता है, और क्या यूज़ करता है जो कि हमें ऑप्शन में से तलाश करना है। तो यहाँ पर रोस्ट का ऑप्शन दिया गया है। रोस्ट का मतलब भूनना या फिर कबाब बनाना होता है, वो इस मैकेनिक के टूल्स में तो नहीं शामिल होगा। स्पेस है, स्पेस का मतलब तो फासला होता है। सिलेंडर है, सिलेंडर यानी बेलन या फिर इस्तवाना होता है, ये भी इसमें शामिल नहीं होगा। और स्पैनर है, स्पैनर यानी जिसे हम पाना कहेंगे, तो वो मैकेनिक का टूल्स है, तो इसलिए ये चार नंबर का ऑप्शन हमारा सही है।
नेक्स्ट है select the correct answer. How many letters should be capital in the given sentence? I live in Aurangabad. तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट लेटर जो है सेंटेंस का हमेशा कैपिटल होता है, यानी यहाँ पर आई कैपिटल होना चाहिए। ये एक है। लिव इन औरंगाबाद, औरंगाबाद जो है ये एक शहर का नाम है, इसलिए औरंगाबाद का ए कैपिटल होना चाहिए था। यानी यहाँ पर दो अल्फ़ाबेट्स जो है वो कैपिटल होने चाहिए थे, दो लेटर कैपिटल होना चाहिए थे, आई और ए। यानी हमारा जो चार नंबर का ऑप्शन है दो, वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है solve the riddle. I use a stethoscope and examine patient. मैं स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करता हूँ और पेशेंट को एग्जामिन करता हूँ, जांच करता हूँ। तो पेशेंट की जांच जो है, हु एम आई, कौन हूँ मैं, यानी ये जो है डॉक्टर है। यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं a mechanic, a potter, a cobbler, a doctor. तो देखिए ये पेशे से रिलेटेड मालूमात है, किस पेशे, पेशे से मुतालिक जो मालूमात है वो हमें याद रखनी है। अंग्रेज़ी में उन्हें क्या कहते हैं, उर्दू में भी इस तरह के सवाल आत-, आते हैं, तो याद रखिए उसे। और ये जो है डॉक्टर यानी चार नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट है choose the correct punctuation mark for the given sentence. यहाँ पर हमें रमूज़ औकाफ का इस्तेमाल करना है, सही पंक्चुएशन मार्क का। What a great surprise. तो देखिए यहाँ पर ताज्जुब या अलामत आएगी क्योंकि यहाँ पर ताज्जुब हो रहा है। What a great surprise. तो यहाँ पर apostrophe, exclamation mark, comma, full stop ये दिया गया है और एक्सक्लेमेशन मार्क यानी ताज्जुब या निशानी, यानी दो नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। अगला सवाल, complete the motto dash are our friends. हमारे दोस्त कौन है? तो ये एक मोटो है, लाइब्रेरी, बुक्स, टीचर या स्कूल। तो देखिए किताबें जो है वो हमारी बेहतरीन साथी है, दोस्त है। तो ये दो नंबर का ऑप्शन सही है, books are our friends. Next है arrange the numbers properly and make a meaningful word. यहाँ पर कुछ अल्फ़ाबेट्स और उनके लिए नंबर्स दिए गए हैं और हमें एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है और वो वर्ड जो, वो वर्ड का जो अल्फ़ाबेट का ऑर्डर आएगा वो हमें नंबर जो, नंबर का जो ऑर्डर आएगा वो हमें तलाश करना है। तो देखिए यहाँ पर O R E J U N Y ये जो अल्फ़ाबेट्स है उससे यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा हमारे दिमाग पर थोड़ा प्रेशर देंगे तो हमें यहाँ पर जर्नी ये वर्ड दिखाई देगा। तो जर्नी का जे यानी फोर नंबर ओ यानी 1 नंबर, यू जे ओ यू यानी 5 नंबर, आर जो है वो 2 नंबर पर, एन 6 नंबर पर, ई 3 नंबर पर और वाई 7 नंबर पर। इस तरह से ये जर्नी, इसके लिए स्पेलिंग्स याद होना बहुत ज़रूरी है। जर्नी यानी 4152637, यहाँ पर देखिए 3 नंबर का ऑप्शन है जो कि इस ऑर्डर में है, 4152637। जर्नी के लिए ये जो है नंबर का सही ऑर्डर है, इसलिए हमारा 3 नंबर का ऑप्शन सही है। अगला सवाल है choose the correct alternative to seek a permission. Permission लेना है हमें, यहाँ पर रिक्वेस्ट नहीं है। देखिए यहाँ पर I will open the window, open the window, open the window, may I open the window. तो यहाँ पर सीकिंग परमिशन है, यानी यहाँ पर हम इजाज़त मांग रहे हैं, हम यहाँ पर रिक्वेस्ट नहीं कर रहे। अगर रिक्वेस्ट होता तो यहाँ पर प्लीज़ होता, लेकिन यहाँ पर परमिशन है, इसलिए may I open the window होगा, यानी हमारा जो 4 नंबर का ऑप्शन है वो सही है। अगला सवाल है choose the correct option, what time is it. यहाँ पर एक घड़ी दिखाई गई है, उसमें पाँच बजकर पंद्रह मिनट हो रहे हैं, यानी फाइव पास्ट फिफ्टीन हो रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वार्टर पास्ट थ्री है, क्वार्टर पास्ट फाइव है, पाँच बजकर पंद्रह मिनट यानी फाइव पास्ट थ्री यहाँ पर दिया गया है और थ्री पास्ट फाइव दिया गया है। तो क्वार्टर यानी फिफ्टीन पंद्रह मिनट के अरसे को क्वार्टर कहते हैं और वो पास्ट हो चुके हैं, पाँच बजकर पंद्रह हो चुके हैं, इसलिए क्वार्टर पास्ट फाइव ये सही ऑप्शन है। क्वार्टर पास्ट फाइव यानी हमारा जो 2 नंबर का ऑप्शन है वो सही है। अगर यहाँ पर 5 बजने में 15 मिनट होते थे तो क्वार्टर टू फाइव होता था, लेकिन यहाँ पर पास्ट हो चुके हैं, गुजर चुके हैं, पाँच बजकर पंद्रह मिनट हो गए हैं, इसलिए क्वार्टर पास्ट फाइव होगा। क्वार्टर जो है वो 15 मिनट के अरसे को कहते हैं और पास्ट हुआ है, गुजर चुके हैं, पंद्रह हो, ब-, पाँच मिनट, पाँच बजकर पंद्रह मिनट हो चुके हैं, इसलिए क्वार्टर पास्ट फाइव होगा, यानी तीन नंबर, एक, दो नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। अगला सवाल है select the correct alternative, let's make a dash for shopping. देखिए यहाँ पर हमें शॉपिंग के लिए डैश डैश बनानी है, यानी लिस्ट, लिस्ट और लीस्ट। तो देखिए यहाँ पर शॉपिंग के लिए हम लिस्ट बनाते हैं कि हमें कौन-कौन सी चीज़ें खरीदनी है। तो लिस्ट का जो सही स्पेलिंग है, लिस्ट की सही स्पेलिंग हमें याद होना ज़रूरी है। एक नंबर का ऑप्शन यहाँ पर सही है, एल आई एस टी लिस्ट, यानी हमारा एक नंबर का ऑप्शन सही है।
इस नंबर का क्वेश्चन है fill in the blanks by using the correct article. यहाँ पर ए एंड द, ये जो आर्टिकल्स है उसका करेक्ट आर्टिकल यूज करना है। Dash dash Eiffel Tower is in Paris. तो देखिए बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, यहाँ पर ई से स्टार्ट हो रहा है यानी एक वॉवल से स्टार्ट हो रहा है तो हम एन लगाएंगे, लेकिन इस तरह से नहीं करना है। ये इसमें खास है और इमारत का भी नाम है, तो इमारत के नाम से पहले द का इस्तेमाल होता है। The Eiffel Tower is in Paris. हमारा जो दो नंबर का ऑप्शन है वो सही है। Next question, look at the given picture, choose the correct conversation. तो देखिए यहाँ पर एक तस्वीर दी गई है, ये यहाँ पर गन्ने हैं, रसवंती का ये तस्वीर दिखाई दी गई, दिखाई दे रही है। यहाँ पर एक औरत है और उसके साथ में एक बच्चा है, तो वो वहाँ पर उसे उंगली के जरिए दो का इशारा कर रही है। तो इसके लिए कन्वर्सेशन हम देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन है A, the bubbles look so lovely, let's buy two. B जो कह रहा है लेट्स बाय टू, तो यहाँ पर बबल्स का तो कहीं पर दिखाई नहीं दे रहा है, तो ये ऑप्शन नहीं है। सेकेंड वाला ऑप्शन है here are your potatoes, would you like to buy tomatoes, sure. तो देखिए यहाँ पे पटैटो टमाटो यहाँ पर कहीं पर भी मेल नहीं है, यहाँ पर ये सब्जी मंडी में नहीं है। तीसरा ऑप्शन है please give us two full glasses. तो देखिए यहाँ पर गन्ने का रस ऑर्डर कर रहे हैं और वो बराबर कह रही है कि please give us two full glasses, दो फुल ग्लासेस दीजिए। कि mama I want some ice in my juice, जो है वो लड़का है वो कह रहा है कि उसकी माँ को कि मुझे उसमें आइस भी चाहिए जूस में। तो ये जो है इस पिक्चर के लिए सही कन्वर्सेशन है। अगला देखते हैं, do you like roasted corn cobs, oh I love them with salt. तो ये जो है भुट्टे की, भुट्टा भी भून नहीं रहा है यहाँ पर, तो ये ऑप्शन नहीं है। तीन नंबर का ऑप्शन जो है वो सही है, please give us two full glasses, mama I want some ice in my juice. तीन नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है select the correct option. My number is twelve, so I am dash in the row. तो देखिए यहाँ पे cardinal numbers and ordinal numbers, यहाँ पर उस टॉपिक से ये रिलेटेड क्वेश्चन है। बारह नंबर पर हूँ, माय नंबर इज ट्वेल्व, बारहवां नंबर है, तो so I am dash in the row. Twelfth आना चाहिए, तो ट्वेल्थ की सही स्पेलिंग हमें आना ज़रूरी है। T W E L T H ये गलत है, ट्वेल्थ आता है, एफ आता है उसमें T W E L F T H, जो सेकेंड नंबर का ऑप्शन है हमारा वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट द पजल। देखिए यहाँ पर इस तरह से N D I G R A N dash E. तो यहाँ पर अल्फ़ाबेट्स के ग्रोथ दिए गए हैं हर ऑप्शन में और उसको हमें तरतीब से लगाना है और थ्री मीनिंगफुल वर्ड्स बनाने हैं। तो देखिए अगर हम यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन लेकर देखेंगे बी एल एम, यानी यहाँ पर बी, यहाँ पर एल और यहाँ पर एम, तो B N D I G L ये कुछ लफ्ज़ नहीं बनता है, के से भी नहीं बनता है। अगर हम फर्स्ट वाला आई लेते हैं, I N D I G O indigo, ये एक कलर नेम है। ओ से यहाँ पर ऑरेंज होता है और यहाँ पर जो छुटा हुआ है वहाँ पर जी आता है। तो देखिए हम यहाँ पर अगर आई रखते हैं तो I N D I G O indigo, ये एक कलर नेम है। फिर O R A N G E orange और यहाँ पर नीचे G R double E N green, इस तरह से थ्री कलर्स नेम तैयार हुए। तो आई ओ जी ये तीन नंबर का ऑप्शन सही है, इससे तीन मीनिंगफुल वर्ड्स बन रहे हैं। नेक्स्ट सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, choose the word that comes alphabetically first. तो देखिए ये अल्फ़ाबेटिकली ए बी सी डी के हिसाब से कौन फर्स्ट आता है वो हमें तलाश करना है। ट्यूसडे, फ्राइडे, संडे और मंडे। तो इसमें A B C D E F में एफ जो है वो पहले आएगा, यानी फ्राइडे सेकेंड नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। फ्राइडे वो अल्फ़ाबेटिकली फर्स्ट ऑर्डर पर आएगा। लास्ट क्वेश्चन है, चूज द इनकरेक्ट पेयर। यहाँ पर गलत जोड़ी तलाश करना है। और टीनी स्टार है, ये भी सही है, छोटा सा तारा। अ रिच मैन, रईस इन आदमी, ये भी सही है। अ रेनी डे, ये भी सही है। अ शार्प डे, ये गलत ऑप्शन है। अ शार्प डे यहाँ पर इनकरेक्ट पेयर है, इसलिए हमारा चार नंबर का ऑप्शन सही है। इस तरह से हमने सवाल नंबर एक से पच्चीस तक अंग्रेज़ी 2019 का पर्चा हल किए हैं। इंशाल्लाह हमारा अगला वीडियो ज़हनी आजमाइश का 2019 का हल शुदा पर्चा होगा। इंशाल्लाह हम मिलेंगे अगले वीडियो में। शुक्रिया।